The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं The Live Tv. बड़ी खबर सामने आ रही है, चौंकाने वाली खबर है। इजराइल के एक पत्रकार ने दावा किया है कि भले ही इजरायली कुछ भी बोलते रहे, प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू कुछ भी बयान देते रहे, लेकिन सच्चाई यह है कि हमास के लड़ाकों ने 3000 इजरायली सैनिकों को ढेर किया है। यह बहुत बड़ी खबर है। इस मामले में एक पत्रकार ने जो दावा किया है वो स्टेटमेंट इस वक्त सोशल मीडिया में वायरल है। हम वो बयान आपको हूबहू बताने जा रहे हैं कि क्या वो जानकारी दे रहे हैं। 3000 इजरायली सैनिक मारे गए और 11,000 से अधिक की संख्या में इजरायली सैनिक घायल हुए हैं। यह चौंकाने वाली रिपोर्ट है या नहीं? ये हमास के लड़ाकों से भिड़ने चले थे, लेकिन हमास के लड़ाकों के सामने इन इजरायली फोर्सेज के पसीने छूटने लगे। अब ये लोग डर से कांपने लगे, क्योंकि इतनी भारी संख्या में इजरायली सैनिक अगर मारे जा रहे हैं तो इस आंकड़े को छुपाने की कोशिश हो रही है। इंडियन मीडिया हो या फिर वेस्ट की मीडिया हो, ये लगातार कोशिश करती है कि इजरायलियों के साथ जो भी घटित हो रही है चीजें, वो दुनिया को ना मालूम चले। अब यहां जरा देखिए अपने स्क्रीन पर, ये लाइवा फिलिस्तीन नाम के ट्विटर हैंडल पर उर्दू में जो बातें लिखी गई हैं, हमने उसे ट्रांसलेट किया है। इसमें एक तस्वीर है जिसमें सर पकड़ के बैठा एक फौजी आपको दिखाई पड़ रहा है। इसमें लिखा हुआ है, A surprising revelation of an Israeli journalist, एक चौंका देने वाला खुलासा इजरायली पत्रकार के द्वारा। The number of our dead soldiers is no less than 2,985, while the number of wounded is 11,600. I was shocked and cried when I saw this number. Damn you, Netanyahu and Biden have pushed Israel into a war that everyone warned about. Russia News. Also, show the world the destruction of Israelis by retweeting. इसमें जो ट्वीट किया गया है, यहां कहा जा रहा है कि एक चौंका देने वाला खुलासा है इजरायली पत्रकार के द्वारा कि जितने इजरायली सैनिक मारे गए हैं उसकी संख्या 2985 से कम नहीं है। अगर घायलों की बात करें तो यह संख्या 11,600 के करीब है। वो कह रहे हैं कि मैं शॉक्ड हूं और रो पड़ा हूं क्योंकि मैंने इस नंबर को देखा है। फिर उन्होंने नेतन्याहू और बाइडेन को खूब कोसते हुए कहा है, खूब फटकारते हुए कहा है कि आप दोनों ने इजराइल को युद्ध में झोंक दिया है।
और इसके लिए हर किसी ने वार्न किया भी था। ये रसिया न्यूज के तरफ से स्टेटमेंट इजरायली पत्रकार का है। यहां पर बताया जा रहा है कि इस ट्वीट को आप खूब शेयर करें ताकि यह सच्चाई पता चल सके कि इजरायली सैनिक भी हताहत हो रहे हैं। दरअसल हमास के लड़ाकों से भिड़ने के नाम पर ये सब आते तो हैं और यहां जंग में हमास के सामने ढेर हो जाते हैं, लेकिन मीडिया आपको खबर यह दिखाएगी कि इजराइल के सैनिक ने तो कमाल कर दिया है, हमास के लड़ाकों को ढेर कर दिया है, लेकिन सच्चाई इसके विपरीत है। सच्चाई यह है कि हमास के लड़ाकों ने इजरायलियों को तो ढेर किया है और खुन्नस में इजरायलियों ने हमास से पार न पाने के कारण गजा पट्टी में बेकसूरों को, निर्दोषों को मारना शुरू कर दिया। इजराइल की दुनिया में थू-थू हो रही है। फ्रांस जैसा देश भी इजराइल को थूक दे रहा है। वहां के राष्ट्रपति मैक्रोन ने तो साफ तौर पर कह दिया कि आप आतंकवाद का खात्मा करने चले थे, हम तो आपके साथ हैं, लेकिन अगर आतंकवाद के खात्मा के नाम पर मासूमों को, बेकसूरों को मारा जाएगा तो यह गलत है। अंतर्राष्ट्रीय युद्ध नियम को याद करें, उसको फॉलो करें, तुरंत सीज फायर करें। लेकिन नेतन्याहू उन्हें भी नसीहत दे बैठे। जब यूएन के सेक्रेटरी ने कहा कि हमास के लड़ाके यूं ही नहीं इजराइल पर हमला किए थे, क्योंकि इजरायलियों ने वर्षों से उन्हें उनके अधिकार से वंचित कर रखा है, तो ऐसी परिस्थिति में भी यह मानना था इजराइल को कि उनसे बड़ी गलती हुई है। लेकिन इजराइल के प्रधानमंत्री अब वो जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यूएन है, उसके सेक्रेटरी का ही इस्तीफा मांगने लगे। वो कह रहे हैं कि आप आतंकवाद का समर्थन करते हैं। और अब इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू उन परिवार को क्या जवाब देंगे जिसके परिवार के सदस्य हमास से लड़ते हुए मारे गए। इजरायली सैनिक जो मारे गए हैं उसको लेकर वहां भी सड़कों पर लोग निकलते हैं। यह भी खबरें दबाई जाती हैं कि इजराइल के सड़कों पर नेतन्याहू के खिलाफ प्रदर्शन चलता है कि भाई इजराइल के कई सिविलियंस और फौजी हमास के बंधक हैं, लेकिन उसे छुड़ाने के लिए सरकार कोई कदम क्यों नहीं उठाती है। और जब इजराइल के इस पत्रकार ने इतना बड़ा खुलासा किया है तो दुनिया भर में हड़कंप है कि सच्चाई तो वाकई में यही है कि यहां चल क्या रहा है। देश दुनिया इस वक्त दो धड़ों में बट गई है। एक तरफ फिलिस्तीन के समर्थन में कई देश हैं, कई इस्लामिक कंट्रीज हैं जो चाहते हैं कि इजराइल फिलिस्तीन को हक दे, फिलिस्तीन की आजादी पर बात हो।
लेकिन परिस्थिति देखिए कितनी बदल रही है। अमेरिका और यूरोप के जो भी देश हैं, वो सब इजराइल के साथ खड़े हो रहे थे, लेकिन अब वो भी कदम पीछे खींच रहे हैं। हालाँकि स्थिति विश्व युद्ध की तरफ़ बढ़ रही थी। रूस और चीन ने जिस तरीके से यह रास्ता अख्तियार किया कि वो फिलिस्तीन का साथ देंगे, उसके बाद इजराइल के होश उड़ गए थे। जिस तरीके से हिजबुल्लाह ने, हमास ने, इस तरीके के संगठन ने या फिर हूती की बात करें यमन के, इन सबने इजराइल पर हमला बोला था। यह साफ़ मैसेज था कि फिलिस्तीन को उसका हक मिलना चाहिए। और इसमें इजरायली सैनिक मारे गए हैं, यह तथ्य छुपाया जा रहा था। आप एक सिंपल सा आंकड़ा देखिए, जब हमास के एक नेता ओसामा हमदान ने यह बयान दिया कि 180 टैंक खोने वाले यहूदी, यानी इजरायली फोर्स को वो बता रहे हैं कि आपके 180 टैंक खो गए। अब ऐसा तो नहीं हो सकता है ना कि टैंक अपने आप चल रहा होगा, रिमोट से तो टैंक चलता नहीं। उस टैंक में पांच पांच चार चार छह छह मान लेते, अधिकतम छह मान लेते, छह भी इजरायली सैनिक हुए। अगर 180 टैंक को उड़ाया गया, वह ध्वस्त हो गया, तो उस हिसाब से भी 1000 से अधिक का आंकड़ा बनता है जिसमें इजरायली सैनिक मारे गए हों। लेकिन इन आंकड़ों को छिपाया जाता है। मीडिया बस यही दिखाएगी कि इजराइल मौत बनकर टूटा हमास के लड़ाकों पर, लेकिन हमास के लड़ाके उनकी क्या हालत कर रहे हैं, वो कैसे गजा पट्टी में निर्दोषों को मारे जाने पर खफा होकर इजरायली सैनिकों को मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं, या फिर ग्राउंड ऑपरेशन के ज़रिए भी वो एक मैसेज दे रहे हैं कि इजरायली ने ग्राउंड ऑपरेशन करके गजा पट्टी में खुद अपनी मौत को दावत दे दी है, क्योंकि हमास के लड़ाकों ने उनके कब्र वहीं खोदने शुरू कर दिए। अब ऐसे स्थिति में यह सच सामने आना कहीं ना कहीं हिला देने जैसा है। इस संबंध में एक और ट्वीट देख लीजिए फिलिस्तीन उर्दू का भी, ताकि समझ में आ जाए। ये कंप्लीट है, बिल्कुल क्लियर मैसेज है जो कि सोशल मीडिया पर वायरल है। इजरायली जर्नलिस्ट का खुलासा है, उन्होंने भी सेम ट्वीट किया है, shocking revelation by an Israeli journalist, the number of our dead soldiers is no less than 2985 while the number of wounded is 11,600. I was shocked and cried when I saw this number. Damn you, Netanyahu and Biden have pushed Israel into a war that everyone warned about. Russia News. ये रसिया न्यूज की तरफ से जो इजरायली जर्नलिस्ट का बयान आया, उसमें यही मैसेज दिया जा रहा है कि 3000 के करीब इजरायली सैनिक मारे गए हैं, 12000 के आसपास इजरायली सैनिक घायल हैं और इसे छिपाने की कोशिश चल रही है। लेकिन सच्चाई यही है कि दुनिया ने जो बाइडन को, नेतन्याहू को यह चेतावनी दी थी कि आप हमास से ना भिड़ें, आप फिलिस्तीन पर चढ़ाई ना करें, फिलिस्तीन को उसका हक दें। लेकिन अब देखिए, ये सच्चाई जब सामने आई है तो सबके रोंगटे खड़े हो रहे हैं। अब यह युद्ध किस रूप में और आगे बढ़ने जा रहा है कोई नहीं कह सकता, क्योंकि सीज फायर की बातें सिर्फ विषय चर्चा की तो है, लेकिन सीज फायर हो नहीं रहे। तो उम्मीद कीजिए कि इस युद्ध में युद्ध विराम की बात भी हो।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।